ओम नमस्षिवाय जैसा कि आप सभी लोगों ने टाइटल में पढ़ी लिया होगा कि आज हम लोग यहां पर बहुत ही महत्वपोंड इसे पर्चक्चा करने वागे हैं क्या वापस आ सकते हैं गिरे हुए बाल गंजेपन का सिकार हो चुके लोगों के हमें यह सवाल हर समय बना रहता है कि क्या वह अपने बाल को वापस पासकते हैं यह नहीं पासकते हैं तो निश्चित तोर पर आप ये समझे कि बिल्कुल सौव प्रतिसत आप अपने बालों को पा सकते हैं, बिल्कुल ऐसा हो सकता है वो भी बिना हेर ट्रांस्प्लांट के, यानि कुछ दमाओं, तेल और सही देख बाल से गंजे पन के सिकार को जो दूर किया जा सकता है, किसी क आपके बालों के गिरने की कोई गंभीर बिमारी ना हो, तो सिर्फ कुछ महीनों, कुछ महीनों में ही आपको इसका रिजल्ट देखने को ले सकता है, हाँ, इसमें कोई अन्यथा दवा होआ के बारे में नहीं बताया गया है, दवा के विसय में आपको चर्चा भी करने की ज याने नहीं हमें महां नहीं जानकारी छुक्तिएं निश्चीत तौर पर पाया जासे कि कुछ करेशलय मुखों को हम यहां पर शेयर कर रहे हैं उन्में से जो भी आपको dal हो अप प्रयोग कर कि देखिए निश्चित तौर पर फैदा होगा यदि किसी व्यक्ति के सिर के बाल बहुत अधिक जड़ चुके हैं या पूरी तरह से वा गंजा हो चुका है तब भी बालों को फिल से उगाया जा सकता है बालों का जड़ना रोकने के लिए गंजा बंदूर करने के लिए अरंडी का तेल बालों के लिए किसी वर्दान की तरह है जब आपके सिर में गंजे पन के पैंच बनने लगी तो आप अरंडी के तेल को बराबर मात्रा में नारियल और आवला के तेल के साथ मिक्स करके लगा सकते हैं हर रात को सोने से पहले सिर में इन तेलों के मिक्स लगाएं और सुबह ओठकर सैंपू करने यदि हर दिन करना संभो ना हो, तो सकताह में 2-3 दिन ऐसा जरोर करें, दूसरा नुकसा आप ये समझ सकते हैं, दूसरा जो घरेलु उपाई हैं, आप ये समझ सकते हैं, कि सिर में जिस जगह के बाल जड़ने लगे होगे, सुरुवात में जिन लोगों की बाल जड़ने लगे हैं, वहां एक दिन में दो से तीन बार नीबू रगणे, ऐसा करने से बालों की ग्रोथ दोबारा सुरू हो जाती है, सिर पूरी तरह गंजा हो, तब भी यह विधी अप ने वाल्द हो सकते हैं हाला कि हर दिन नहाने से पहले निवू का रस जरूर लगाएं जरूर लगाएं गंजेपन की वजह जानने के लिए आम तोर पर डाक्टर जो टेस्ट करते हैं इन्वे वरतमान के लच्छनों सहीत आपकी इसके साथ ही इन्सामान ने टेस्ट को भी किया जाता है जैसे कि पूल टेस्ट में सिर के एक हिंसे पर कुछ बाल खीचे जाते हैं ताकि यह पता किया जा सके कि हलका सा खीचावाने पर कितने बाल निकलते हैं ब्लड टेस्ट के जरिये भी यह पता लगाया जा सकता है कि सरीर में किन चीजों की कमी या अधिकता है जो बालों को नुकसान पहुचा रही है और कोसिकाओं और तंतूओं में आए बदलाओं को जानकर इलाज का रास्ता साफ किया जाता है इस हिसाब से आप समझ लीजिए कि ये दो तिन घरेलू नुकसेजे हैं इनहीं से आपको फैदा होगा और भी हैं बहुत से होंगे फैदा आनने से भी हो सकते हैं ये बात नहीं है इन पर गहन जानकारी लीजिए उसके बाद आप प्रयोग करिए गहन जानकारी लीजिए उसके बात प्रयोग कीजिए और अच्छे से प्रयोग करते हुए नियमी तोर पर जिस हिसाब से बताया गया है नियमी तोर पर इसका अनुसासन के साथ पालन करिए निश्चित तोर पर बालों का जढ़ना रुप जाएगा बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी का जो जो वीडि उच्छा लगा हो तो आगे भी फारवर्ड करें लोगों को देखने के लिए प्रेरित करें बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी का ओम्नमस्षिवाए